आज इस मोटर को प्राथमिक चेकिंग करना बताऊंगा कि यदि इस तरह से मोटर में प्रॉब्लम आ जाती है कि मोटर नहीं चल रही है या फिर आपकी मोटर ख़राब हो जाती है या आपके पास रिपेयरिंग होने के लिए मोटर आती है तो आपको फर्स्ट में क्या चेक करना है। यह मोटर हमारे पास रिपेयरिंग होने के लिए आई है और कस्टमर का कहना यह है कि यह मोटर पहले चल रही थी, चलते चलते इसको दो तीन महीने घर में रख दिए, इसके बाद दोबारा जब चला रहे हैं तो मोटर नहीं चल रही है। तो सबसे पहले आपको ए वाली पंखी को पेचकस से घुमाना है या तो इस कवर को ओपन कर लेना है, खोल लेना है और इस पंखी को घुमाना है। यानी जब इस तरह से मोटर आपके पास रिपेयरिंग होने के लिए आती है तो आपको दो चेकिंग करना है। पहली तो इस पंखी को चेक करना है, पंखी घूम रही है यानी इसका जो रोटर है घूम रहा है, फ्री है या नहीं है। यदि फ्री नहीं है तो इसके कौन-कौन से कारण हो सकते हैं। फ्री नहीं है, रो-, moter ka roter jaam hai, तो इसकी बैरिंग में, बैरिंग में प्रॉब्लम की वजह से, यानी बैरिंग के अंदर जो लुब्रिकेंट होता है, चिकनाहट यानी ग्रीस, ग्रीस सूख जाने की वजह से भी रोटर जाम हो जाता है। अगला कारण, मोटर के जो पंखी होती है जिस साइड से पानी फेंकती है उस साइड में कचरा फंस जाने की वजह से भी moter ka roter jaam हो जाता है। तीसरा कारण यह भी हो सकता है कि मोटर में किसी तरह से पानी चला गया है, रोटर और स्टेटर के बीच में जंग लग जाती है, इस कारण से भी पंखी जाम हो जाती है। चौथा कारण यह भी हो सकता है कि मोटर जल गई है, लेकिन यहाँ जलने का तो कोई सवाल ही नहीं उठता क्योंकि कस्टमर का कहना यह है कि मोटर जली नहीं है, मोटर चलते चलते चल रही थी, इसके बाद मैंने उसको निकाल करके घर में रख दिया, दो तीन महीने बाद पुनः से चला रहे हैं तो मोटर नहीं चल रही है। यदि इसका जो रोटर है यानी पंखी फ्री है, पंखी फ्री है तो अगला स्टेप में आपको इसकी कंटिन्यूटी चेक करना है, कहीं से इसका वायर टूट तो नहीं गया है, कहीं इसका कंडेंसर बिक तो नहीं हो गया है, कंडेंसर ख़राब तो नहीं हो गया है, यानी मोटर जहां पर चल रही है वहां प्रॉपर वोल्टेज है कि नहीं है, इन सभी चीज़ों को चेक करना है। सबसे पहले आपको सीरीज लेना है या तो फिर मल्टीमीटर से भी चेक कर सकते हैं, मल्टीमीटर से उतना नहीं समझ में आता है, आपको सीरीज लेना है। सीरीज लेकर के कनेक्शन के वायर जहाँ से निकले होते हैं वहाँ पर आपको लगाना है। लगाने के बाद यदि कंटिन्यूटी आ रही है, यदि बाहर से पता चल रहा है तो सही है, नहीं तो इसका जो कनेक्शन वाला कवर होता है उसको ओपन करना है। उस कवर को ओपन करने के बाद कॉमन रनिंग स्टार्टिंग तीनों वायरों पर कंटिन्यूटी चेक करना है। यदि कंटिन्यूटी आ रही है तो सही है, फिर कंडेंसर को बदल देना है, तो नया कंडेंसर लगा करके चेक करना है। यदि मोटर में दूसरी प्रॉब्लम नहीं है तो मोटर चल जाएगी। यदि मोटर फिर भी नहीं चल रही है तो आपको वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। इस मोटर को चलने के लिए प्रॉपर वोल्टेज मिल रहे हैं कि नहीं मिल रहे हैं, इन सभी स्टेप को फॉलो करके आप मोटर की प्राथमिक चेकिंग कर सकते हैं। हंड्रेड परसेंट आपकी मोटर सही हो जाएगी यदि मोटर जली नहीं है तो। मोटर का कैपेसिटर चेक करना है, कंटिन्यूटी चेक करना है। मोटर का यदि रोटर जाम है तो उसकी वायरिंग, पंखी में कचरा है तो पंखी से कचरा को साफ करना है। यदि मोटर के अंदर पानी घुस जाने की वजह से मोटर के और रोटर के बीच में जंग लग गई है, इन सभी स्टेप को फॉलो करना है। मोटर नहीं जली है तो हंड्रेड परसेंट आपकी मोटर सही हो जाएगी। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।